इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं टाटा पावर स्टॉक के बारे में। ओवरऑल पावर सेक्टर को आप देखेंगे तो इसमें मंथली लो पे ट्रेड होते हुए दिख रहा है। वहीं थ्री मंथ के लेवल पे देखेंगे तो अभी भी थ्री मंथ के लो से काफ़ी है, यानी थ्री मंथ का लो पावर सेक्टर का बीएसई पावर इंडेक्स को देखेंगे तो लगभग पैंतीस सौ के आसपास का है और इस समय पावर इंडेक्स बयालीस हज़ार एक सौ बयालीस, चार हज़ार दो सौ पंद्रह पे ट्रेड होते हुए दिख रहा है। टाटा पावर के Q4 के नतीजे हमने देखे थे, जहां फ्लैट रिजल्ट ही दिखा था। वहां शेयर खान के टारगेट इस स्टॉक को लेकर के 320 का दिया गया है, जिसके लिए ड्यूरेशन विद इन वन ईयर का रखा गया है। ओवरऑल टाटा पावर में डिलीवरी मोर देन 30 परसेंट के आसपास का है और टेक्निकली अगेन ये स्टॉक पिछले सिक्स मंथ के पुराने वाले रेट पे इस समय ट्रेड होते हुए दिख रहा है। ओवरऑल पर्सनली मेरा व्यू टाटा पावर को लेकर के अभी भी बुलिश नहीं है, जिस प्रकार से मार्केट के आउटलुक आपको सेंटिमेंटल दिख दिख रहा है कि अभी भी स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड नहीं दिख रहा है, सेल ऑन राइज की बात मार्केट में देखने को मिल रहा है। ओवरऑल टाटा पावर में अगर आप इन्वेस्टमेंट के पर्पज से बाइंग करना चाहते हैं तो श्योरली एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, जहां मैक्सिमम डाउन ट्रेंड इन वो सिनेरियो मुझे पर्सनली फील है कि 200 के लेवल को ब्रेक नहीं करेगा, वो भी वो सिनेरियो का लेवल है। इस स्टॉक में जो अपर ट्रेंड की बात हम कर रहे हैं वो 242 के ऊपर के क्लोजिंग पर ही लेना है, क्योंकि 242 एक 20 डे मूविंग एवरेज का प्राइस है है और एक रेजिस्टेंस हर्डल इस स्टॉक में पिछले वन वीक में देखेंगे तो हर्डल सा रहा है। रिजल्ट के बाद ऑलरेडी स्टॉक में जो शार्प ट्रेड दिखना चाहिए तो वो ऑलरेडी स्टॉक डिस्काउंटेड है, तो मार्केट की इस डाउनड्रॉन में भी इस स्टॉक में काफ़ी गिरावट नहीं दिखेगी। हो सकता है कि 242 से 210 के बीच का कंसोलिडेशन अगले 7-15 दिन तक के लिए दिख सकता है। अगर शॉर्ट टर्म के लिए बाइंग करना चाहते हैं तो 242 के ऊपर के क्लोजिंग का वेट करना चाहिए। इन्वेस्टमेंट के पर्पज से गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, जहां मैक्सिमम डाउन ट्रेंड एक्सपेक्टेड 200 तक का है, उसके लेवल को ब्रेक नहीं करना चाहिए।